नमो नमः। मैं डॉक्टर om prakash bairwa, सहायक आचार्य संस्कृत, राजकीय स्नातकोत्तर महाविद्यालय jhalawar। आज हम नारायण पंडित द्वारा रचित हितोपदेश का अध्ययन करेंगे। एक पथिक बाघ के हाथ में स्थित सोने के कंगन के लालच में आकर जो ही तालाब में स्नान करने हेतु प्रवेश करता है, वह गहरे दलदल में फंस जाता है तथा बाघ द्वारा पकड़ लिया जाता है। तब वह मन ही मन सोचता है कि सही गगन बिहारी कलमस ध्वंस कारे, दस सत कर धारी, ज्योति मध्यचारी विधुरपि विधि योगाद ग्रस्यते राहुणासौ लिखितमपि ललाटे प्रोज्झितुम के समर्थ है। विधुरपि का संधि विच्छेद करेंगे तो विदुहु अपि, यहाँ पर विसर्ग का आधार हो गया था। राहुणा असहु, तो राहुणा और असहु अलग हो जाएगा। लिखितम अपि का जो पद विच्छेद करेंगे तो लिखितम अलग और अपि अलग हो जाएगा। अब अन्वय देखिए। ही सह गगन विहारी कलमस ध्वंसकारी दस सतकरधारी ज्योतिषाम मध्यचारी असौ विदुः अपि विधि योगात राहुणा ग्रस्यते ललाटे लिखितम अपि प्रोज्झितुम कह समर्थ है। ही यानी सचमुच, सह वह गगन विहारी, गगन यानी आकाश में, विहारी यानी विहार करता है या आकाश में विचरण करता है। कलमस ध्वंसकारी, और कलमस यानी अंधकार का ध्वंसकार यानी विनाश करता है। दस सतकरधारी, दस यानी दस और सत यानी सौ, दस को सौ से गुणा करेंगे तो हजार, अर्थात हजारों कर यानी हाथ, तो किरणों रूपी हाथों को धारी यानी धारण करने वाला, अर्थात जो सूर्य अकेला आकाश में आकाश में विचरण कर रहा है और अंधकार को भगाने वाला है और हज़ारों किरणों रूपी हाथों को धारण करने वाला है, ऐसा सामर्थ्यशाली सूर्य। ज्योतिषाम मध्यचारी, ज्योतिषाम यानी ग्रह नक्षत्रों के मध्यचारी यानी बीच में विचरण करने वाला, असौ यानी यह विधु अपि, विधु यानी चंद्रमा, अपि यानी भी विधि योगात है। विधि यानी जो भाग्य है उसके योगात यानी योग से, भाग्य के योग से या भाग्यवश राहुणा ग्रस्यते, राहु नामक राक्षस के द्वारा ग्रसते यानी निगल लिया जाता है। ललाटे लिखितम अपि प्रोजितुम के समर्थ है। तो ललाट यानी भाग्य में, लिखितम यानी लिखे हुए, अपि यानी भी, प्रोजितुम यानी मिटाने में, के यानी कौन समर्थ है यानी समर्थ है। अर्थात जो भाग्य में लिखा हुआ है उसको मिटाने में कौन समर्थ है, अर्थात कोई उसको नहीं मिटा सकता है। तो ये प्रातःकाल का समय की घटना का वर्णन है। एक तरफ तो सूर्य उदित हो रहा है और एक तरफ चंद्रमा अस्ताचल की ओर जा रहा है। उस समय जो पथिक है उन दोनों की ओर, जो महातेजस्वी जो सूर्य और चंद्रमा है उसकी ओर देख करके ये वर्णन कर रहा है कि एक तरफ तो ये सूर्य भगवान जो आकाश में विचरण कर रहा है, कर, करता है, अंधकार का विनाश करता है, हजारों किरणों रूपी हाथों वाला है, और वह यह जो चंद्रमा है जो अकेला भी नहीं है अपितु कई जो ग्रह नक्षत्र है उनके बीच में जो विचरण कर रहा है, ऐसा यह विधु यानी चंद्रमा भी विधि योगात भाग्य के योग से राहु के द्वारा ग्रसते निगल लिया जाता है। तो भाग्य के वश या भाग्य के अधीन होने के कारण सूर्य और चंद्रमा दोनों को राहु के द्वारा निगल लिया जाता है और जो भाग्य में लिख दिया है उसको मिटाने में कौन समर्थ है। इस प्रकार से वह जो पथिक है ऐसा सोच ही रहा था कि इतने में ही वो जो बाघ है उसने उसको पकड़ लिया और पकड़ करके मार दिया और मार करके खा गया। तो यहाँ पर दो चीजों का यहाँ पर वर्णन किया गया है, एक तो होनी का और एक लालच का। तो होनी के बारे में हिंदी में भी दोहा एवं चौपाई मिलते हैं। होनी तो हो कर रहे अनहोनी ना होए, लाख जतन कोई करे, वाह मेट सके ना कोई। तुलसीदास जी ने भी चौपाई लिखी है। होई है वही जो राम रच राखा, का करी तरक बढ़ा वही शाखा। और लालच के बारे में भी कहा है कि लालच बुरी बला है, या लालच गला कटाता है, या एक और भी चीज देखने को मिलती है, दोहा मिलता है, और और कही और कही, और और कही और, और और के चाह में और बचे न ठौर।